विशाल आदित्या सिंग की बिग बॉस में जरनी रही है काफी ज्यादा शांदार और ये बात आप सब जानते हैं विशाल ने बिग बॉस के घर में शांदार तरीके से अपने गेम को खेला है आसीम और रश्मी जैसे दो कमाल के दोस्त बनाए है विशाल घर से बाहर आए उन्हें लोगों का धेर सारा प्यार मिला और घर से बाहर आए विशाल ग्राइंड फिनाले का हिस्सा भी बने ग्राइंड फिनाले में मधुरिमा के साथ विशाल की केमिस्ट्री एक पर फिर से नजर आई है लेकिन इस खास रिपोर्ट में हम आपसे आसीम रश्मी की हार पर विश्वाल अदित्य सिंग के पड़े स्टेट्मिंट के बारे में चर्चा करेंगे आप सब जानते हैं बिग बॉस को लेकर ये खबर लगातार आ रही है शो तो फिक्स है जान बूचकर आसीम रश्मी को हराया गया है जान बूचकर सिधार्त शुकला को जिताया गया है अब इन सब के बीच में बता दे आपको सवाल किया गया विश्वाल अदित्य सिंग के शो के फिक्स होने पर सवाल पूछा गया विशाल से कि आपको भी लगता है विशाल की बिग पॉस फिक्स है और आसीम रश्मी को जानबूच कर हराया गया है विशाल आदित्य सिंग ने कह दिया ऐसा कुछ भी नहीं है जी हाँ ठीक सुन रही है आप विशाल आदित्य सिंग ने साफ तोर पर कह दिया है कि लोगों को लगता है कि बिग पॉस फिक्स है लोगों को लगता है कि जान बूच कर रश्मी आसीम को हलाया गया है जबकि ऐसा कुछ नहीं है शो से बढ़कर कोई नहीं है लोग जो कह रहे हैं वो ऐसे ही कह रहे हैं रश्मी और आसीम इतना अगे तक पहुँचे हैं वो अपने आप में विनर हैं और एक पॉइंट के बाद कुछ भी हो सकता था उसी पॉइंट में सिधार चुकला जीत गए यानी बिग बॉस के बाहर लोगों को लगता है शोव फिक्स है लेकिन जो लोग इस सीजन को हारे भी हैं उनके दिमाग में भी दूर दूर तक ऐसी कोई बात नहीं है नेक्स्ट नाइन न्यूस से मीघा की रिपोर्ट